नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश कुमार ये सफलता ऑनलाइन कोचिंग पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आइए आज हम शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट 5। ये संस्कृत का प्रैक्टिस सेट है, इसमें 30 प्रश्नोत्तर हैं। यह जो प्रैक्टिस सेट है आपके टीजीटी, PGT और UP TET, CTET में काम आएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का ये पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। पहला, यण प्रत्याहार में कौन सा वर्ण नहीं है? या, वा, रा, हा। बताइए यण प्रत्याहार में। पहला, पहले का चार सही है, हा, ये सल प्रत्याहार का वर्ण है। नेक्स्ट प्रश्न दो, तैंतीस का शुद्ध रूप होगा, आपको बताना है। तैंतीस का जो शुद्ध रूप होता है उसे क्या कहते हैं संस्कृत में? तो त्रयत्रिंशत या त्रयस्त्रिंशत या त्रयत्रिंशत या त्रयोत्रिंशत, बताइए। दो, दो का दो सही है, दो का दो सही है। नेक्स्ट प्रश्न तीन, गायकः पद में संधि है, गुण संधि, यण संधि, दीर्घ संधि, आयादि संधि। तीन, तीन का चार सही है, आयादि संधि। प्रश्न चार, संप्रदान कारक में विभक्ति है, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी। चार, चार का दो सही है, चतुर्थी विभक्ति है या कारक में। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, गोहितम में समास है, चतुर्थी तत्पुरुष, पंचमी तत्पुरुष, षष्ठी तत्पुरुष, सप्तमी तत्पुरुष। पांच, पांच का पहला सही है, चतुर्थी तत्पुरुष। प्रश्न छह, विषम शब्द का विलोम शब्द है, पयः, अंबुज, सलिलम या पीयूषम, बताइए। छह, छह का चार सही है, पीयूषम। विषम माने विष होता है, अपीयूषम माने अमृत। ने अगला सात, राजन शब्द का षष्ठी बहुवचन का रूप है, राजानाम, राज्ञाम, राजनाम, राजाम, बताइए। सात, सात का दो सही है, राज्ञाम। प्रश्न आठ देखेंगे। प्रश्न आठ, ब्रू शब्द लृट लकार में रूप है। आपको बताना है कि पहले में सही लिखा है कि दूसरे में सही लिखा है कि तीसरे में सही लिखा है कि चौथे ऑप्शन में सही लिखा है, बताइए। आठ, आठ का तीन सही है, वच्छयति। प्रश्न नौ देखेंगे।
नौ में जो दिया है वो है शुद्ध वाक्य बताना है आपको। आपको बताना है कि पहले में सही है कि दूसरे में सही है कि तीसरे में सही है कि चौथे में सही है। नौ नौ का तीन सही है, रामः गाम दुग्धम दुग्धि। प्रश्न दस, रामः वेदम पठति का कर्मवाच्य रूप होगा। आपको बताना है कि पहले ऑप्शन में सही है कि दूसरे ऑप्शन में सही है कि तीसरे में कि चौथे में। दस दस का दो सही है, रामेण वेदः पठ्यते। प्रश्न ग्यारह, निम्न में कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? किरातार्जुनीयम, रघुवंशम महाकाव्यम, अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम। ग्यारह ग्यारह का पहला सही है किरातार्जुनीयम। नेक्स्ट प्रश्न बारह, जंगधा शब्द में प्रकृति प्रत्यय है। आपको बताना है कि पहले में सही है कि दूसरे में सही है कि तीसरे में सही है कि चौथे में सही है। बारह बारह का तीन सही है, आद प्लस कता। तो ये बारहवां प्रश्न का ऑप्शन था। और आप लोगों को नोट पुस्तिका में लिखना है अपने आंसर और बताना है कमेंट बॉक्स में कितने आपके आंसर सही हो रहे हैं। अगर संस्कृत में आपके तीस में उनतीस या अट्ठाईस सही हो रहे हैं तो आपकी तैयारी ठीक है। अगर पच्चीस से नीचे आ रहे हैं तो समझिए आपकी तैयारी अभी बहुत कमज़ोर है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है तेरह, निम्न में से कौन सा वर्ण कंठ से उच्चरित नहीं होता? हा, या, का, खा। तेरह तेरह का दो सही है या। नेक्स्ट प्रश्न चौदह, अप यानी जल शब्द में लिंग है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसक लिंग, अभिष्ट लिंग, अवशिष्ट लिंग बताइए। चौदह चौदह का दो सही है, स्त्रीलिंग। प्रश्न पंद्रह, उभय उभय पदार्थ शब्द किस समास के समास में प्रधान होता है? आपको बताना है। अव्ययीभाव समास में, तत्पुरुष समास में, द्वंद्व समास में या बहुव्रीहि समास में। पंद्रह का तीन सही है, द्वंद्व समास में, यानी दोनों पद प्रधान होते हैं, उभय माने दोनों। सोलह, अंतस्थ वर्ण है, आपको बताना है या वा राला, सा सा साहा या आ ई उ री या का चा टा ता पा। बताइए। सोलह, सोलह का पहला सही है यारा लावा, यह अंतस्थ होते हैं, यण प्रत्याहार में आते हैं। नेक्स्ट सत्रह, रमेशः शब्द का संधि विच्छेद होगा रमः प्लस एषः, रमा प्लस ईशः, रम प्लस एष, राम प्लस एस। बताइए। सत्रह, सत्रह का दो सही है, रमा प्लस ईश, यहाँ विसर्ग भी लगेगा, ईशा होगा। नेक्स्ट अठारह, प्रश्न अठारह, श्री शब्द का श्रियाम रूप होगा। आपको बताना है कि षष्ठी बहुवचन में, सप्तमी एक वचन में, षष्ठी बहुवचन तथा सप्तमी एक वचन में, चौथे में दिया है द्वितीया एक वचन तथा सप्तमी एक वचन में। आपको बताना है श्री शब्द का श्रीयाम रूप होगा। अठारह, अठारह का तीन सही है, षष्ठी बहुवचन तथा सप्तमी एक वचन में। प्रश्न उन्नीस, प्रश्न उन्नीस, वाग्देवी उदाहरण है यण संधि का, विसर्ग संधि का, व्यंजन संधि का और स्वर संधि का। पन उन्नीस, उन्नीस का तीन सही है व्यंजन संधि का। प्रश्न बीस, संस्कृत व्याकरण में यह उपसर्ग नहीं है, परा, अपरा, निस, निर। बाईस, सॉरी बीस, बीस का दो सही है अपरा। प्रश्न इक्कीस, प्रश्न इक्कीस, वाचा ब्रह्मचारी प्रतीयते में संबंधित सूत्र है। आपको बताना है कि ए में सही है कि दो में सही है कि तीन में सही है कि चार में सही है। इक्कीस बताना है, इक्कीस का तीन सही है, इत्थम भूत लक्षणे। प्रश्न बाईस, प्रश्न बाईस, धार्मिक पद में संस्कृत प्रत्यय है, ठक, फक, ढक या इक। बताइए। बाईस, बाईस का पहला सही ठक प्रत्यय है धार्मिक में। अगला प्रश्न है तेईस, भविष्य, भविष्यत काल में यह लकार प्रयुक्त होता है, लोट, विधिलिंग, लिट या लंग, लुंग। बताइए।
तेईस, तेईस का जो उत्तर है वो तीन सही है, लृट लकार। प्रश्न चौबीस, गुरुवे नमः, इस वाक्य में गुरुवे पद में विभक्ति है तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी। चौबीस, चौबीस का दो सही है, चतुर्थी विभक्ति। अगला प्रश्न, प्रश्न पच्चीस, ये रहा आपकी स्क्रीन पर प्रश्न पच्चीस। पच्चीस, पिता पुत्रेण सह गच्छति, इस वाक्य में पुत्रेण पद में कौन सी विभक्ति है? द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी। पच्चीस, पच्चीस का दो सही है, तृतीया विभक्ति। प्रश्न छब्बीस, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। छब्बीस, छब्बीस का चार सही है। ये आपका शिक्षण विधियों से प्रश्न है, यानी टीचिंग एप्टीट्यूड से प्रश्न आया है। अगला प्रश्न, प्रश्न सत्ताईस देखेंगे। सीखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा है? शिक्षक, सीखने वाला, स्कूल, पहला और दूसरा। सत्ताईस, सत्ताईस का चार सही है, पहला दूसरा, यानी सिखाने वाला हो और सीखने वाला हो, शिक्षक और सीखने वाला विद्यार्थी। अगला प्रश्न, प्रश्न अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर का प्रश्न ये रहा। संस्कृत शिक्षण में प्रयोग किए जाने वाला दृश्य उपकरण है cinema, tape recorder, gramophone, flash card. अट्ठाईस, अट्ठाईस का पहला है सिनेमा। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन प्रश्न देखेंगे। वा वपुः का पर्याय शब्द बताइए। तनुः होता है, गुरुः होता है, अस्थि होता है, ये मस्तकम होता है। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का पहला है तनुः। प्रश्न तीस, वकास्तत्र, वकास्तत्र का संधि विच्छेद क्या है? तो पहले में सही है कि दूसरे में कि तीसरे में कि चौथे में, बताइए। तीस, तीस का जो उत्तर है वो आपका तीन सही है, वकाह प्लस तत्र, तो हो जाएगा आपका वकास तत्र।
तो ये थे आपके तीस प्रश्न। इसके बाद मैं हिंदी के भी तीस प्रश्न लेकर आने वाला हूँ। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप नए चैनल में हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसमें से मैं TGT, PGT, UP TET, CTET या अदर एग्जाम के प्रैक्टिस सेट डेली कराता हूँ कुछ ना कुछ, तो आपको लाभ मिलेगा। आज यहीं तक, अगले वीडियो लेकर आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।